नमस्कार, मैं praveen bajpai अपने YouTube channel math with praveen bajpai पे आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। ये वीडियो CHSL 2021-22 के जो एस्पिरेंट हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। जैसा कि आप लोग बहुत ज़्यादा आपकी डिमांड आ रही थी कि सर टाइपिंग का कोर्स कब आप अनाउंस करेंगे, तो फाइनली आपके लिए टाइपिंग का कोर्स आ गया है। इसमें क्या-क्या आपको मिलेगा वो सारा कुछ मैं आपको डिटेल में बताऊंगा और मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि इस कोर्स को ज्वाइन करने के बाद आप 100% टाइपिंग को क्वालिफाई करने वाले हैं, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि आप मेहनत कर रहे हैं वो अच्छी बात है, लेकिन मेहनत एक राइट डायरेक्शन में आपको करने की ज़रूरत है। तो कंप्लीटली यहाँ पे मेरा सपोर्ट आपको मिलेगा। और उसके अलावा इस वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि अगर आपके टीयर 1 में इतने marks हैं तो आपको टाइपिंग के लिए अभी से लग जाना चाहिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम आपके पास नहीं है। बहुत जल्द आपका result जो है वो अनाउंस होने वाला है और result अनाउंस होने के बाद फिर आपको इतना टाइम नहीं मिलेगा टाइपिंग के लिए। तो ये प्रॉपर टाइम है जहां से आप typing start कर सकते हैं और क्वालिफाई भी कर सकते हैं। इतना मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि जो गाइडेंस मैं आपको प्रोवाइड कराने वाला हूं यहाँ पे, उसकी मदद से आप एग्जाम को, जो टाइपिंग है आपका, उसको 100% आप क्वालिफाई करने वाले हैं। अगर हम बात करें यहाँ पे आपको क्या-क्या मिलेगा, तो इस कोर्स में आपको 100 प्लस प्रीवियस टाइपिंग के पैसेज मिलेंगे। ये जो पैसेज हैं यहाँ पे 2020 तक के जो पैसेज हैं वो इंक्लूड होंगे, यानी कि यहाँ पे जो पैसेज हैं वो CHSL और CGL exam के जो प्रीवियस ईयर में आपके आए हुए हैं वो सारे पैसेज आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। और ये जो पैसेज हैं वो मैंने खुद टाइप किए हैं, यानी कि ये जो कंटेंट है इसको आप ऑफलाइन भी प्रैक्टिस कर सकते हो और ऑनलाइन भी प्रैक्टिस कर सकते हो। कैसे ऑनलाइन प्रैक्टिस करना है, किस वेबसाइट का यूज़ करना है, वो सारा कुछ मैं आपको बताऊंगा। आपको इधर उधर भटकने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। इस कोर्स को ज्वाइन करने के बाद आपके जितने भी डाउट्स हैं वो सारे कवर होंगे। तो सबसे पहली बात कि आपको 100 प्लस प्रीवियस टाइपिंग के पैसेज मिलेंगे। उसके अलावा फ्री सॉफ्टवेयर आपको मिलेगा ऑनलाइन प्रैक्टिस करने के लिए। उसके अलावा जो इंपॉर्टेंट वेबसाइट है जहां से आप इस कंटेंट को कॉपी पेस्ट करोगे, ऑनलाइन टाइप करोगे, उसके अलावा और भी जो हेल्पफुल वेबसाइट आपके लिए हो सकती हैं, तो वो सारा कुछ मैं आपको सजेस्ट करूंगा। उसके अलावा आपको बेसिक टू एडवांस लेवल सारे वीडियोस मिलेंगे कि आपको बेसिक किस तरीके से कवर करना है, कैसे अपनी स्पीड बनानी है, ऑफलाइन कितना टाइप करना है, ऑनलाइन कितना टाइप करना है, फुल एरर, हाफ एरर, जितने भी डाउट हैं, कितने फॉन्ट में एसएससी टाइपिंग करवाता है, वहाँ पे क्या-क्या चीज़ें होती हैं, कितने की स्ट्रोक होने पर आप टाइप कर ले जाओगे, किस तरीके से आपको स्ट्रेटजी बनानी है, कैसे टाइप करना है, कितने घंटे टाइप करना है, सारा कुछ आपको यहाँ पे मिलेगा। उसके अलावा सबसे बड़ी खास बात क्या है कि आपको मेरा व्हाट्सअप सपोर्ट मिलेगा। कोई भी डाउट अगर आपको आ रहा है तो आप मेरा जो नंबर है six three zero seven one eight five six double nine. इस नंबर पे आप लोग कभी भी डाउट पूछ सकते हैं किसी भी टाइम। ये उन एस्पिरेंट के लिए रहेगा जो इस कोर्स को ज्वाइन करेंगे। आपके सारे डाउट यहाँ पे कवर होंगे और ये जो डाउट की जो आपको सर्विस मिल रही है लाइफ टाइम मिल रही है। आप अगर हमसे कनेक्ट होते हैं तो हम आपको टिल जब तक कि आपका सिलेक्शन नहीं होगा तब तक कि आपको सपोर्ट प्रोवाइड कराने वाले हैं। तो ये जो कंप्लीट कोर्स है इसका प्राइस हमने केवल और केवल टू फोर नाइन रुपीज़ रखा है। इस प्राइस में मुझे ऐसा लगता है कि हर एक स्टूडेंट इसे अफोर्ड कर सकता है और मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि जितना कंटेंट, जितनी वैल्यू यहां पे हम देने वाले हैं, आप 100% एग्जाम को qualify करके आओगे। अब बात कर लेते हैं कि पेमेंट आप कैसे करेंगे। तो पेमेंट करने के ये तमाम ऑप्शन है। अगर आप फ़ोन पे यूज़र हैं तो ये जो फ़ोन पे का नंबर है six three zero seven one eight five six double nine, इस नंबर पे आप फ़ोन पे कर सकते हैं। अगर आप U P I I D से करना चाहते हैं तो ये U P I I D है, इस पर आप कर सकते हैं। उसके अलावा अगर आप अकाउंट नंबर से करना चाहते हैं तो अकाउंट नंबर से आप कर सकते हैं। I F S C code ये है, यूज़र नेम है प्रवीण कुमार बाजपेयी, ठीक है। बाकी कोई भी अगर आपको डाउट है तो आप ये जो मेरा नंबर है six three zero seven one eight five six double nine, इस नंबर पे आप व्हाट्सएप पे मैसेज करके सारे डाउट यहाँ पे क्लियर कर सकते हैं और इसके रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि जो आपका इंतजार था वो अब खत्म हो गया है। आप अब लग जाइए अपनी typing में, बहुत ज़्यादा टाइम आपके पास नहीं है क्योंकि बहुत जल्द आपका result आने वाला है। अब बात कर लेते हैं कि किन एस्पिरेंट को typing की प्रैक्टिस करनी चाहिए। देखिए, आप चाहे किसी भी कैटेगरी के हैं, चाहे यूआर के हैं, ओबीसी के हैं, एससी के हैं, एसटी के हैं, अगर आपके टीयर वन में marks 150 या उससे ऊपर हैं और टीयर टू आपका ठीक ठाक गया है तो आपको typing में अभी से लग जाना चाहिए। बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है इस बार क्योंकि वैकेंसी बहुत ज़्यादा है और इसके आसपास की जितनी वैकेंसी उससे भी काफ़ी आपको हेल्प मिलेगी। तो जिन बच्चों के marks 150 प्लस हैं टीयर वन में, वो अभी से typing की प्रैक्टिस में लग जाइए। टीयर टू के result का वेट मत करिए क्योंकि result आने के बाद एसएससी मैक्स से मैक्स आपको वन मंथ का टाइम देगी, तो फिर आपको संभलने का भी टाइम नहीं मिलेगा। तो अगर आपके marks 150 या उससे ऊपर हैं तो typing की प्रैक्टिस अभी से स्टार्ट कर दो। इस कोर्स के रिगार्डिंग अगर आपको कोई भी इन्फॉर्मेशन लेनी है तो आप इस नंबर पे व्हाट्सएप पे मैसेज करके सारी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि सारी इन्फॉर्मेशन आप अच्छे तरीके से समझ पाए होंगे। आपको करना क्या है, इस वीडियो को ज़्यादा शेयर करना है। उसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।